हेलो एवरीवन वेरी वेरी गूर्निंग वेलकम बैक तो माई चानल आज बहुत जल्दी जल्दी खाम करने हूँ यहां के तब नारी हूँ ब्रेकफास्ट आज पीऊ के स्कूल में है स्पोर्ट्स दे और मैं शार लेकर के आ गई हूँ दूद रग दिया है मैंने उबलने के जल्दी जल्दी करना है आज पीऊ के स्कूल में तोड़ा से स्कूल का आज रिकार्ट करूं है बहुत तक पहली बारी आज तक मैंने कभी स्कूल का शूट वगरा नहीं किया है तो चलो अब यह काम कर लेती हूँ स्कूल में तो मैंने रास्ते का जादा कुछ रिकॉर्ड नहीं किया चलिए स्कूल में मिल से आरोई जा रही है अच्छा तो यहां पे यह नैशनल एंथम वगेरा हो रहा था तो आज मैं आपको अपने बारे में एक बात और बताती हूं शायद अभी तक मैंने वह बात आप लोग के साथ शेयर नहीं करी है तो मैं बताओं तो मैं एक स्पोर्स गर्ल हूँ वह एथलीड गर्ल हूँ जो कि मैं बच्पन में चोटे में शादी से पहले बहुत अथलेटिक्स वगेरा प्ले करती थी खेलती थी स्पोर्स में जो आज अपनी बेटी को ग्राउंड पे देख करके इतना पराउट फील हो रहा था न मतलब इतना अच्छा लग रहा था देख करके कि एक टाइम था जब मैं इस ग्राउंड पे होती थी और मतलब बहुत बहुत अच्छा मोमेंट था मेरे लिए मैं शायद मैं जो है लेकर के स्टार्ट हो गया है गेम की जो ओपनिंग होती है वो इसी तरह से होती है और मैं जब छोटी थी ना गेम्स में रहती थी तो मैं और मेरी फ्रेंड्स ये काम करते थे तो देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा था मतला मेरे तो आंकों से आसू भी आ गए थे देखते देखते ये सारे इवेंट्स ये सारी बाते और बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पर पी हुके स्कूल स्पोर्ट्स डे में आ करके तो एक एक करके यहाँ पर इवेंट्स जो हैं वो स्टार्ट हो गए सबसे पहले यहाँ पर जिमनास्टिक वगरा बच्चों ने जूडो किया काफी अच्छा प्रोग्राम था ओके गाइस तो अभी आप लोगों का इंतिजार जो है वो खतम हो चुका है यहाँ पे पीहू का भी परफॉर्मेंस जो है वो स्टार्ट हो गया है वो चेरी गल बनी हुई है और इसके बाद उसमें सैंटा रेस में भी पार्तिसिपेट किया था तो यहाँ पे जो राइट हैं यलो ड्रेस वाला उसमें ही पीहू है बट वो भी आपको सही से दिख नहीं रही होगी तो इसमें ही वो भी डांस कर रही है जब उसकी रेस होती है तब मैं आपको दिखाती हूँ तो इस तरह से यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के प्रोग्राम वगेरा हुए अलग-अलग क्लास के और अलग-अलग सेक्शन वगेरा के तो थोड़ा बहुत मैंने रिकॉर्ड किया था एंड इसके बाद फिर न हम लोगों की पारेंस की भी एक रेस हुई थी वो मैं रिक आरोही का है यलो हाउस बट इसमें आरोही है नहीं I think next batch में उसका होगा मैं आगे जाके वीडियो बनाएगा आगे एक जाईपा C तरी गाराईगा कि अपडनाग झाल यलोल पॉर्ण कि अन्हार again आप पेससानि केस्टी और जाप प्रेन के ज्टी वर्यसान। थ tribbell शोल प्रफ प्रेट लिर्म 1 य्यज ऐ दोने सेड़ 5 दिगल कि इसाने मिन भी नहीं थासी और झायो होस्सक्टी गर्थ लिद आलाफ क्यों इस दाप फेसान। पहर आणि कवरोग आूर निए मिर्याद स्जाटित ना है पहर बतनला नाम को आया था आरो है पहर नाम को आया था प्लachि गणा संपरी दिह आ है इंद आर मिर से घगतार फिर्क वाले स्टर्पाक पीड़्स थर ले में Bernard मुंवरा मुंवराया था चलो बेटू आजो सो गाइज अभी हम लोग यहां से निकल रहे हैं बहुत ज़्यादा गर्मी है ये देखिए दोस्तों हमारी पीहु जीत चुकी है तो यहां पे कॉपी रही ता रहा था I think Mr. Verma ने सॉंग्स वगरा लगा रखे थे तो मैंने आपे वॉइस ओवर करना पड़ा मुझे और आज पीहु फर्स टाइम स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करी थी तो लोग धर आ चुके हैं पीहु का मैडल दिखाते हूं बचल को चलो पीहु मैडल दिखाना बिटा यह देखो अब मेरे गाइज यह देखिए यह हमारी पीहु का मैडल है पहली बार पीहु ने पार्टिसिपेट किया है और पीहु को मैडल मिला है तो हम इसको रख देते हैं भगवान के पार ऐसे यह देखिए हेलो पीहु कैसा लगा आज आपको? रेस करके पीउ सुबा से बहुत एक्साइटेट थी और गर्मी अब बहुत ज़्यादा हो गई है आते हैं कि यहां पे ऐसी चल गया है और बहुत ज़्यादा गर्मी अभी थोड़ा चेंज वगरा करते हैं फेस वाश करते हैं अरे हां लास्ट में क्या हुआ ना वहाँ पे पैरेंस का भी एक इवेंट हुआ उसमें हम लोगों ने भी पार्टिसिपेट किया और मिस्टर वर्मा अलग हमारी उसमें थे इसमें थे? अलग टीम थी और हां तो पिता नहीं क्या था बॉल उपर से नीचे से निकालना था ऐसे करना था वैसे करना था तो सब लोग तो पहले वहीं नहीं समझ पाये थे रूल क्या है गेम का बट एनिवेज हो गया अच्छा ओगी गाईस तो अभी ये शाम की क्लिप है एंड मैं यहां पे कुछ एक रेसिपी बना रही थी आप लोग सोचेंगे आज कर लिए मैं क्या बनाती रहती हूं मैंने यहां पे एर फ्रायर लिया हुआ है तो उसी में कुछ ने कुछ में डिश वगेरा बनाती रहती हूं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगी एर फ्रायर के बारे में बहुत जल्दी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करने वाली हूं सो स्टे ड्यून सो चलिए इंज्वाइ करते हैं अपने इस मिनी बर्गर पीजा को सो गाइज मैंने यहां पर एक चीज बनाया है जो कि चलिए खाते हैं और दिखाते हैं मिस्टर वर्मागड़ी सी ओके फ्रेंड तो अभी यह नेक्स्ट मॉर्निंग की क्लिप हैं और यहां पर आज मैंने लंज बनाया है निमोना चावल रोटी दही साथ में सालड मिस्टर वर्मा ने बोला आज मुझे टिफन में नहीं आज मुझे गरम गरम यहीं पर खिला दो तो बस उसी के लिए मैंने यहां पर उनकी प्लेट लगा दिये और वो जा रहे हैं अपना लंज करने के लिए चलो मैं मिलती हूँ आपको कैमरे के आगे आकर हलो अब्रिवान वेरी वेरी गूड मॉर्निंग वेल्कम बैक एंड लंच आज मैंने बनाया है निमोना चावल, रोटी, सैलड, दही अभी आपने देखा मिस्टर वर्मा ने लंच कर लिया है भारती दी भी जा चुकी है मैं बैठी हूँ अपना व्लॉग एडिट करने के लिए और फटा फट से व्लॉग एडिट करती हूँ अगर आपको बोलू ना तो मैं बहुत गेम, स्पोर्ट, एटलेटिक्स में रहती थी खोखो, कबड़ी, हाई जुम, लॉंग जुम यह सब शायद मैं आज तक आप लोगों नहीं बताया होगा यह बाते आज मैं आपको अपने बारे मियं सच्चा ही बता रही हूँ तो जी हाँ मैं स्पोर्ट्स गर्ल हूँ, बचपन में मैंने बहुत गेम्स खेले हैं, कबड़ी, खोखो, जैबलिंग थ्रो, यह सब मैं करती थी हाई जुम, ट्रुपल जुम, हर्डल जुम, रिले रेस, इन सब चीज़ों मैंने बहुत पार्टिसिपेट किया है जो मेरी स्पोर्ट्स टीचर थी, उनकी मैं फेवरेट स्टुडेंट हुआ करती थी, वो मेरी फेवरेट टीचर हुआ करती थी, हम दो तीन फ्रेंट्स थे जो बहुत अच्छे से प्ले करते थे, उस मूमेंट को सो वो चीज़ वहां पर जा करके मुझे एकदम से सब कुछ रिमाइंड हो गया, मैं मिस्टर वर्मा को बोल रही थी, ऐसे ऐसा होता था जब मैं छोटी थी, शादी से पहले के दिनों में, सो अच्छा लगता है, यह सारी बातें आज आपके साथ शेयर किया मैंने, तो अच अगर आप मेरे से रिलेट कर पाते हैं, तो जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा मेरे चानल को, चलो मिलती हूँ मैं नेक्स वीजियो में, तब तक के लिए टेक क्यार, घर पर रहो, खुश रहो, प्यार बाटो और खुश रहो, बाई